नमस्कार किसान साथियों, आपका Realkisan चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान साथियों, आज मैं जो बात करने वाला हूँ वो बैंगन की खेती और बैंगन पर रोग के विषय में बात करने वाला हूँ। किसान साथियों, बैंगन में कई तरीके के रोग आते हैं। सबसे पहले तो इसमें सबसे बड़ी जो समस्या होती है वो तना छेदक और फल छेदक कीट की। दूसरी जो समस्याएँ आती हैं, आजकल लगभग हर सब्जी वर्गीय फसल के अंदर फंगस का अटैक होता ही होता है। तो किसान साथियों, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि बैंगन में अगर फंगस का अटैक आता है तो उसकी कुछ कुछ निशानियाँ किस तरीके की होती हैं। तो किसान साथियों, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखो किसान साथियों, ये पौधा है, मैं आपको इसको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये पौधा है, ये देखो, ये देखो, अगर इस तरीके का आपको दिखता है तो आप ये समझ लीजिए इसमें जो है फंगस का अटैक होने लगा है। आप ये पत्तों का कलर देखिए, ये हल्का सा, ये देखो, ये देखो, ये देखो। दूसरा, ये पत्ते जो हैं इस टाइप के भी हो सकते हैं। ये देखो, इस पौधे की आप शक्ल देखो क्या हो गई है। ये देखो, ये देखो आप, ये देखो, ये इस टाइप के पौधे हो जाते हैं। अब ये फंगस लगने के कारण आप ये देख रहे होंगे कि इस पौधे में जो है फ्लावरिंग की कोई कमी नहीं है। किसी भी पौधे को आप देख लो, फ्लावरिंग भरपूर है, लेकिन इसमें दिक्कत क्या आती है, जब फंगस का अटैक होता है या तना छेदक या फल छेदक सुंडी लग जाती है तो उससे पौधे की ग्रोथ तो रुक जाती है। और जब पौधा बीमार हो जाता है तो बीमार होने के कारण ये फूल फल फल में कन्वर्ट नहीं होते। और अगर किसी कारणवश कोई फल बन भी गया तो उसमें जो है वो सेब नहीं आती, शाइनिंग नहीं आती। जैसे आपको देखो, मैं दिखाता हूँ एक, ये छोटा सा फल है, ये देखो, अभी बहुत छोटा, लेकिन इसमें ये देखो, ये इस तरीके से बदरंग सफल हो जाता है। तो अब इसका उपाय क्या है, ये देखो, इसमें भी कुछ पत्तियां खाई हैं सुंडियों ने, तो इसको बचने का उपाय क्या है? तो किसान साथियों, आप बहुत सारी जानकारी आपने कई चैनलों के माध्यम से ये देखा होगा कि कोराजन का लोग सोल्यूशन बताते हैं, एम्पिलगो सिजेंटा का बताते हैं, एफएम का बताते हैं, लेकिन ये बहुत कॉस्टली दवाइयाँ पड़ती हैं। इनके ऑप्शन में अपने देश के अंदर ही अगर सरल भाषा में बोलें तो सस्ती और अच्छी दवाई भी मिलती है। ऐसा नहीं है कि आप ये महँगी दवाई डाल के ही सब कुछ कर सकते हैं। महँगी डाली जाती है जहाँ ज़्यादा ज़रूरत महसूस होती है। ऐसा नहीं होता है कि जैसे हल्की फुल्की स्टार्टिंग से आप अगर इसको डाल रहे हैं तो आप इसमें महँगी दवाई का यूज़ कर दें। एक बात और आप हमेशा याद रखना, अगर आपने कोई ब्रांडेड और अच्छी महँगी वाली दवाई जैसे डाल, जैसे नेटबो फंगीसाइड है, एम स्टार टॉप है, ये आपको कोई नहीं बताता। अगर आपने जिस फसल में एक बार भी नेटबो या एम स्टार टॉप का स्प्रे कर दिया, उसके बाद आपका कोई भी फंगीसाइड निचले स्तर का काम नहीं करेगा। फिर उसको आप अगर नेटबो डाल रहे हैं तो आपको नेटबो ही डालना पड़ेगा, अगर आप एम स्टार टॉप डाल रहे हैं तो आपको वही डालना, उससे नीचे का कोई भी फंगीसाइड काम ही नहीं करेगा। इसलिए इन सब सावधानियों और चेतावनियों के बावजूद भी अगर आप ऐसा नहीं करते तो वो आपकी मर्जी किसान भाइयों, मेरा तो केवल मशवरा देने का काम है। क्यों मैं खुद किसान हूँ, इसलिए मैं ये नहीं चाहता कि कोई भी किसान भाई इस तरीके से नुकसान में जाए। तो नेटवो का या ऐसा कोई भी फंगीसाइड है जो कॉस्टली आता है और बाहर का है, तो इन फंगीसाइड का एक सीधा सा सूत्र है, अगर आपने एक बार इनको यूज किया है तो इससे नीचे स्तर का कोई भी फंगीसाइड आपके खेत में काम नहीं करेगा। फिर आपको यही फंगीसाइड प्रॉपर यूज करने पड़ेंगे एंड तक। तो इस बात को हमेशा आप ध्यान में रखें। किसी एक्सपर्ट की राय भी अगर आप लोगे तो आप, आपको वो ही बताएगा, उससे निचला फंगीसाइड काम नहीं करेगा। तो इसलिए अगर मेरा छोटे से फंगीसाइड में या छोटे से पेस्टिसाइड में काम हो जाता है तो मैं महँगा पेस्टिसाइड क्यों यूज करूं। तो किसान साथियों, अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका समाधान और मैंने कौन-कौन सी दवाई डाली है उसको आपको इसी खेत का मैं तीन चार दिन के अंदर दोबारा से वीडियो बनाऊंगा और आपको दिखाऊंगा कि इसमें मैंने क्या डाला है और इसकी रूपरेखा क्या चेंज हुई है, क्या परिवर्तन हुआ है। तो किसान साथियों, अगर इसमें जो भी रिजल्ट निकल के आएगा वो मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। इस खेत की निशानी है, आप इसमें देख सकते हो।
ये देखो, इस खेत में ये बैठने के लिए एक स्थान बना हुआ है छोटा सा, जो बल्लों के सहारे से ये देखो टापू सा बना रखा है, गौर से देखेंगे। बस। तो धन्यवाद किसान भाइयों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरीके से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसकी पूरी जानकारी दूंगा कि मैंने क्या दवाई डाली, कौन सा फंगीसाइड डाला, कौन सा पेस्टिसाइड डाला और किससे मैंने ये ठीक किया है। कम खर्चे में ज़्यादा मुनाफा। तो धन्यवाद किसान भाई।